नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel micro online service Ashta में। दोस्तों, rojgar panjiyan 2024-25 का जो नई प्रोसेस है वो कैसे करेंगे, इसमें ऐसा क्या आया है जो सबको करना होगा, तो दोस्तों पूरी जानकारी समझते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे आपका गूगल के ऊपर आप लिखते हैं rojgar panjiyan, इस प्रकार का डैशबोर्ड आपके सामने दिखने लगेगा। इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करते हैं आपके सामने एक पोर्टल ओपन हो जाएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक भी दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्टली आप फॉर्म पर ही सीधे पहुंच जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर देखते हैं, जैसे हमने क्लिक किया आपके सामने पूरा पोर्टल, नया पोर्टल जो है वो आपके सामने डिस्प्ले होने लगेगा। यहाँ पर देखेंगे आवेदक का नया पंजीकरण, इस वाले ऑप्शन के ऊपर हमें क्लिक कर देना है। जैसे हमने क्लिक किया, अब देखेंगे यहाँ पर आपके सामने पूरी डिटेल ओपन हो जाएगी। यहाँ पर क्या करना रहेगा, पहले से अगर आपके पास आईडी पासवर्ड हो तो लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के लिए क्या रहेगा, आपका मोबाइल नंबर और जो आपका पासवर्ड रहता है वो पासवर्ड डालेंगे, कैप्चा कोड डालेंगे और लॉगिन कर देंगे, ठीक है। और अगर नहीं है आपके पास तो क्या करोगे फिर आप, आपको यहाँ पर सिंपली ये वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है, क्लिक here, ठीक है। यहाँ पर आपके सामने ये वाला नया रजिस्ट्रेशन के लिए साइन अप वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको पूरी आपकी जो डिटेल है वो भरना है आपको। यहाँ पर नाम, मिडिल नेम, इसके बाद लास्ट नेम, मोबाइल नंबर और जीमेल आईडी, ठीक है। ये सब भरने के बाद पासवर्ड आपको डालना रहेगा। पासवर्ड में A B C at the rate one two three या आपके नाम के 3 अंक और एट the rate लगा के 1 2 3 लिख देना है, ठीक है। व्हाट्सएप पर आपकी जानकारी गवर्नमेंट के साथ शेयर करना चाहते हैं तो यस करें, अदरवाइज इसे नो कर दें। एक्सेप्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे और रजिस्टर्ड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करते हो आपका जो मोबाइल नंबर है उसी के ऊपर एक ओटीपी आपके सामने आ जाएगा। उसके बाद आप जैसे ओटीपी डालते हैं आपका registration has been successfully complete हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर जो मोबाइल नंबर और आईडी पासवर्ड जो हमने बनाया था उसको लॉगिन कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे जो नई चीज़ आई वो क्या है, सूचना का अधिकार क्या होता है, ई पास क्या होता है, कोविड अनुकंपा में किसी की मृत्यु हो गई है तो वो ये वाला फॉर्म भरे, कोविड में संक्रमण से अगर मृत्यु हो गई है तो पचास हज़ार तक की राशि मिलेगी, बाल योजना के अनुसार कोविड में अगर किसी की मृत्यु हो गई है तो ये वाला फॉर्म भरेंगे, ठीक है। हमें अगर इनमें से किसी को कुछ भरना हो तो भर सकते हैं, पूरी जानकारी भी मिलेगी और आपको लाभ भी मिलेगा। अब rojgar panjiyan में अगर करना है तो आपको रोजगार के लिए फर्स्ट, इसके बाद सेकेंड में युवा इंटर्नशिप और यहाँ पर जो जो साइबर इंटर्नशिप के बारे में लिखा है इनमें से आप पंजीयन कर सकते हैं अगर आपको अधिक जानकारी के लिए आपको आवेदन करना है तो। अदरवाइज ये फर्स्ट वाले ऑप्शन पर लेकर के अब यहाँ पर देखना है। अब नया पंजीयन अगर आप कर रहे हैं तो ये वाला ऑप्शन, और पहले से आपके पास पंजीयन है तो ये वाला ऑप्शन, ठीक है। आप इनमें दोनों में कैसे क्या करेंगे, पुराना पंजीयन अगर है तो यहाँ पर नंबर डाल देंगे, यहाँ पर आपको नंबर डाल देना पुराना पंजीयन के लिए और जानकारी देके वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर जैसे हमने पुराने पे क्लिक करते हैं तो ये पंजीकरण क्रम आपको यहाँ सामने आ जाएगा।
अब हमें क्या करना है, जैसे वापस हमें नया ही करना है तो नए के लिए क्या करना रहेगा, आपको समग्र आईडी यहाँ पर डाल देना है। जैसे समग्र आईडी डालेंगे आपकी केवाईसी कंप्लीट होनी चाहिए। केवाईसी कंप्लीट होने के बाद देखेंगे आप यहाँ पर आपके सामने ऐसा आ चुका है। यहाँ पर जैसे हमने क्लिक किया तो आपका जो नाम वगैरह पूरी जानकारी है ये सब ऑटोमेटिकली समग्र आईडी से फिल हो जाएगा। ठीक है, पहले कुछ नहीं था, हमें खुद फिल करना होता था। अब यहाँ पर पूरी जानकारी जो है समग्र आईडी से पूरी जानकारी फिल हो चुकी है। आपका नाम हो गया, आपका फादर का नाम हो गया, जन्म तारीख हो गई, जो भी कुछ पूरी जानकारी आपकी पर्सनल डिटेल है सब कुछ यहाँ पर दिखने लगेगी। शादी हो गई नहीं हुई, कौन सी जाति में हो, धर्म कौन सा है, ये सब आ जाएगा। यहाँ पर श्रेणी का आपको चेंज कर लेना है, जो भी आपको है उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। इनमें से क्या आप एम्प्लॉयमेंट हो या स्टूडेंट हो या फिर अप्रेंटिस में ट्रेनिंग है, तो इनमें से जो भी आपको लगता है सेल्फ करना चाहो तो सेल्फ कर सकते हो, या एम्प्लॉयमेंट में पहले से कहीं काम जॉब कर रहे हो तो कर सकते हो। अब यहाँ पर एड्रेस की बात करो तो एड्रेस में आपका अगर शहर में क्लिक करते हैं तो शहरी क्षेत्र का आ जाएगा, ग्रामीण क्षेत्र का करना चाहते हो तो ग्रामीण क्षेत्र का एड्रेस आ जाएगा। यहाँ पर क्या करेंगे, आपका डिस्ट्रिक्ट आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर देखेंगे रोजगार का पंजीयन का जिला आ जाएगा, कौन सा ब्लॉक है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में ब्लॉक सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो आपका गांव है यानी कि आपकी जो पंचायत लगती है उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। जो भी पंचायत लगती है उसे यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे पंचायत सेलेक्ट करते हो तो गांव ऑटोमेटिकली आ जाएगा। यहाँ पर आपको पिन कोड अलग से आपको डालना रहेगा और पूरा एड्रेस आपको यहाँ पर फिल करना रहेगा। जैसे आपने पूरा एड्रेस जो भी है कि गांव ये है, प्लस पोस्ट कौन सा लगता है, तहसील कौन सी लगती है, डिस्ट्रिक्ट क्या है और आपका जो पिन कोड है, ये सब आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। पूरा कंप्लीट होने के बाद इसे आगे बढ़ाएंगे। तो यहाँ पर हमने जो एड्रेस है, हमारा एड्रेस हमने हम अच्छे से फिल कर लेंगे और इसके बाद हम यहाँ से आगे बढ़ाएंगे। अब आपका एड्रेस फिल होने के बाद यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, क्या आवेदक कोई इन जानकारी में से है, क्या आवेदक निःशक्तजन है या हैंडीकैप्ड है या इनमें से कुछ है, तो आप जानकारी को फिल करेंगे, अदरवाइज इसे नो करके यहाँ पर इसको छोड़ देंगे। ठीक है, पहले से अगर आप कहीं गवर्नमेंट सर्विस में जॉब कर रहे हो तो यहाँ पर आपको देना होगा, संस्था का नाम बताना होगा, नहीं तो यहाँ पर सेव वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। आपकी पूरी व्यक्तिगत जानकारी कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ से क्या होगा, आगे आपको बढ़ जाना है। ठीक है, ये वाला ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर इस वाले शिक्षा वाले ऑप्शन के ऊपर जाएंगे। यहाँ पर फर्स्ट में आपका टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, ग्रेजुएशन की मार्कशीट और जो भी आपने डिप्लोमा वगैरह कुछ किया है तो वो भी आपको फिल करना होगा। यहाँ पर सिंपली आपको टेंथ वाला ऑप्शन ले लिया, टेंथ के ऊपर जैसे क्लिक करते हैं तो सेकंड में भी वही आ गया, ऑल सब्जेक्ट हो गए। यहाँ पर आप कहीं फिर से ऑल सब्जेक्ट कर लिया। इसके बाद आपकी जो कौन सी यूनिवर्सिटी है वो आपको चॉइस कर लेना है, जैसे एमपी बोर्ड है तो एमपी बोर्ड कर लिया।
कौन से सन में आपने दसवीं पास किया है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। जिसके बाद में देखेंगे यहाँ पर आपका जो सन दिया गया है मार्कशीट के ऊपर ही लिखा रहता है, तो वो सन आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपका डिवीज़न कौन सी बनी, फर्स्ट डिवीज़न बनी या सेकंड डिवीज़न बनी, जो भी डिवीज़न है आपको सेलेक्ट कर लेना है। और अतिरिक्त वाले ऑप्शन के ऊपर देखेंगे तो यहाँ पर आपका जो कम्प्लीटली आपकी जो डिटेल है टेंथ की वो सब ऐड हो चुकी है। चाहे तो इसमें सुधार भी कर सकते हो। अब ऐसे ही वापस से हमें ट्वेल्थ वाला ऑप्शन देखेंगे। ट्वेल्थ में थोड़ा सा अलग रहता है, जैसे ट्वेल्थ सिलेक्ट किया, अब यहाँ पर क्या सब्जेक्ट आपको चॉइस करना रहेगा, जो भी सब्जेक्ट है, जैसे आपका कॉमर्स है, बीएससी है, जो भी आपका सब्जेक्ट है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। बीएससी में अगर बायोलॉजी है तो बायोलॉजी सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर भी आपका सब्जेक्ट में फिर से बायोलॉजी आ जाएगा, ठीक है। बायोलॉजी आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर हमने वापस सेलेक्ट किया। इसके बाद जो बोर्ड है आपका बोर्ड वापस से आपको सेलेक्ट कर लेना है। एमपी बोर्ड है तो एमपी बोर्ड। कौन से सन में आपने पास किया है वो भी आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आपने 2007 में टेंथ किया था, 2009 में आपका ट्वेल्थ हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर आप वापस से नीचे जाएंगे, फर्स्ट डिवीजन सेकंड डिवीजन जो भी है वो सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर देखेंगे इसको अतिरिक्त वाले ऑप्शन के ऊपर जोड़ देंगे। अब देखेंगे यहाँ पर आपके ट्वेल्थ की पूरी जानकारी भी आ जाएगी, ठीक है। ऐसे ही आपको ग्रेजुएशन का सिलेक्ट कर लेना है। अब ग्रेजुएशन में थोड़ा सा अलग रहता है, चेंजेस होता है, आपको एक बार देख लेना चाहिए। यहाँ पर यहाँ पर देखते हैं आपका जैसे ग्रेजुएशन में बीए है, बीकॉम है, जो भी कुछ है तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे बीएससी है तो बीएससी आपको सेलेक्ट कर लेना है। जो भी है आपका जो ऑप्शन है उन सबको यहाँ पर आपको चॉइस में ले लेना है, ठीक है। जैसे हमने बीएससी है तो बीएससी हमें नीचे थोड़ा सा मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर बीएससी ऐसा लिखेंगे तो आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा। जैसे ही आ गया, अब यहाँ पर देखेंगे इसमें कौन सा सब्जेक्ट है, एग्रीकल्चर है, बायो है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको जो यूनिवर्सिटी है आपकी, कहाँ से आपने ग्रेजुएशन किया है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आपने बरकतुल्ला से किया है, डीएवीवी से किया है, तो जो भी आपकी यूनिवर्सिटी है अगर नहीं आ रही है तो आप अदर वाले ऑप्शन को ले सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है इसमें। ये rojgar panjiyan रहता है, इसमें अगर आपकी यूनिवर्सिटी नहीं मिल रही है आपको तो आप उसमें अदर वाले ऑप्शन को देख सक-, सकते हैं और इस पर टिक मार्क लगा के आगे भी बढ़ सकते हैं, ठीक है। ये अदर ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर, इनमें से जो भी आपकी यूनिवर्सिटी है वो ले सकते हैं, अदर वाले ऑप्शन के ऊपर टिक मार्क लगा के आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास जो है हमारी यूनिवर्सिटी है जो भी है, इसमें नहीं आ रहा था, हमने अदर वाला ऑप्शन लिया है, अदर वाले ऑप्शन को लेकर के आगे बढ़ जाएंगे। कब पास किया वो दिखा दिया। डिवीज़न आपकी जो एग्रीगेट कितनी बनी है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, जैसे हमारा इसमें फर्स्ट ही बना है तो वापस से हम इसे ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद देखेंगे दोस्तों अब यहाँ पर पूरी जानकारी आपकी कंप्लीट हो चुकी है। अब क्या करना रहेगा कि यहाँ से आपको व्यक्तिगत जानकारी भी हो गई और सब कंप्लीट होने के बाद फाइनल सबमिट करेंगे। जैसे आप यस वाले ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करते हो तो आपकी जो डिटेल है वो कम्प्लीटली सेव हो चुकी है, यानी कि दोनों डिटेल आपकी सेव हो चुकी है। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो सर्टिफिकेट है वो आपके सामने प्रॉपर तरीके से डिस्प्ले होने लग जाएगा, ठीक है। यहाँ आपका डिस्ट्रिक्ट वगैरह सब आपको चेक कर लेना है और इसे आपको प्रिंट कर लेना है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।